नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे Egyan Krishi Darshan चैनल में आपका। दोस्तों आज मैं आपको पशु को जो है हीट में लाने के तीन ऐसे उपाय बताने जा रहा हूं दोस्तों, वो बहुत ही कारगर हैं दोस्तों। बहुत सारे पशुपालक भाई इसका उपयोग करते हैं और जो है पशु आसानी से हीट पे आ जाता है। वैसे तो दोस्तों हीट में आना जो है नेचुरल है, लेकिन अगर दोस्तों अगर हीट में ना आए पशु तो इससे हमें बहुत सारे नुकसान उठाना पड़ता है, जिससे जो है पशु का जो है गाभिन होने में देरी हो जाती है और हमको जो है दूध उत्पादन में भी जो है देरी हो जाती है दोस्तों। इससे बहुत ही ज़्यादा नुकसान होता है। तो इससे बचने के लिए जो मैं आपको तीन उपाय बता रहा हूँ, इसमें से किसी भी उपाय को आप करेंगे तो जो है पशु आपका निश्चित ही हीट में आ जाएगा।
अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को SUBSCRIBE कीजिए खेती किसानी और पशुपालन से जुड़ी जानकारी के लिए, और नोटिफिकेशन बेल को दबाएं, साथ ही ऑल को दबाएं ताकि सभी जानकारी आप तक पहुंच सके सबसे पहले।
तो दोस्तों जो पहला उपाय है उसमें हमको ये करना है दोस्तों, जायफल का एक फल होता है जो मसालों में उपयोग होता है। वैसे ही जायफल के फल दो से तीन जो है हमको जायफल के फल लेने हैं और इसको अच्छी तरीके से आग में भूनना है। आग में भूनने के बाद इसे हम अच्छे तरीके से कूट करके अगर गुड़ में मिला करके आटे के साथ में जो है लोई बनाकर अगर पशु को दें तो हम जो है पशु को आसानी से हीट में ला सकते हैं। इस जो ये जो दवाई है दोस्तों, ये जो घरेलू दवाई है, इसका उपयोग हमें लगातार तीन दिन तक करना है। तीन दिन में जो है आपका पशु जो है आसानी से हीट पे आ जाएगा। दूसरा जो उपाय है दोस्तों, इसमें हमको ये करना है कि हमको सरसों का तेल लेना है, लगभग 100 एम एल सरसों का तेल, 250 ग्राम गुड़ और 250 ग्राम तिल जो है, इन तीनों को अच्छे तरीके से मिला लेना है और इसे जो है इस मिश्रण को जो है रोज़ाना जो है एक बार लगभग पाँच दिन तक देना है दोस्तों। इससे भी जो है पशु जो है हीट में आ सकता है दोस्तों। ये दूसरा उपाय है दोस्तों। और तीसरा और सबसे अच्छा कारगर उपाय है दोस्तों, इसमें हमको लेना है मेथी का दाना। मेथी का दाना लगभग हमको लेना है ढाई सौ ग्राम दोस्तों, और लगभग आधा किलो जो है गुड़ के साथ में इसे डेढ़ लीटर पानी में हमको अच्छे तरीके से पकाना है। और पकने के बाद दोस्तों इसे जो है पशु को जो है हमें सरसों का तेल, इसमें लगभग सरसों का सौ एम एल सरसों का तेल मिला करके पशु को देना है। पशु को देने का समय ये है दोस्तों कि आपको जो है पशु जैसे शाम को सब चीज़ जो है आप दाना चारा दे दिए, उसके बाद आराम से बैठ जाता है, उस समय जो है हमको पशु को ये देना है। और ये लगभग चार दिन तक लगातार देंगे दोस्तों तो पशु जो है आसानी से हीट में आ सकता है। तो ये तीन उपाय है दोस्तों। दोस्तों वैसे तो जो है पशु का जो है हीट में नहीं आना जो है उसके वज़न पे भी निर्भर करता है, तो आप पहले जांच लें कि आपका पशु सही वज़न है कि नहीं है, क्योंकि अगर जो भैंस है अगर तो लगभग तीन क्विंटल का वज़न होना चाहिए और इस वज़न को दोस्तों उसे चौबीस माह में प्राप्त करना चाहिए। और वहीं अगर गाय की बात करें तो गाय का वज़न लगभग ढाई क्विंटल होना चाहिए और ये वज़न जो है उसको बारह माह में प्राप्त होना चाहिए। तो वज़न एक कारण हो सकता है दोस्तों जिसकी वजह से जो है पशु हीट में नहीं आता, तो आप पहले पशु पशु का जो है वज़न को अच्छे तरीके से जांच लें। तो ये थी जानकारी दोस्तों आज की video में, और ऐसी जानकारी के लिए हमारे चैनल को SUBSCRIBE कर लें ताकि हम आप तक ऐसी जानकारी पहुंचा सकें सबसे पहले। आज की video में इतना ही दोस्तों, thank you.